न्यू आगरा के दयालबाग के इलाके में कल जोरदार बवाल हुआ। बवाल radhasoami satsang के अंदर जो अतिक्रमण था, जो प्रशासन कह रही है, उसको तोड़ने को लेकर हुआ। प्रशासन कल दल बल के साथ यहां पहुंची थी, जहां हम मौजूद है, दयालबाग का इलाका है और ये radhasoami satsang का मेन गेट है। इसी गेट को, इसी इलाके को देखिए ढहाने के लिए, यहां से अतिक्रमण हटाने के लिए कल प्रशासन पहुंची थी, लेकिन प्रशासन को जो पूरा एक ऑपोजिशन है उसका सामना करना पड़ा, विरोध का सामना करना पड़ा और अंदर से कुछ लोग जो हैं वो बाहर निकले और छोटे बच्चे और महिलाओं की आड़ में आकर बाहर जो है वो पथराव शुरू हो गई। स्थिति इतनी खराब हो गई कि यहाँ पे जो भी मौजूद था उन सबों को चोट लगी, चाहे वो पत्रकार हो या पुलिस वाले हों। उसके बाद लगातार जो आनन फानन जो मेडिकल टीम है उनको बुलाया गया और अंदर से जो है वो बताया जाता है कि जो लोग हैं वो बाहर आए। उनका विरोध ये था कि वो कह रहे थे कि ये प्रॉपर्टी उनको, उनकी है और ये जबरन जो है प्रशासन ये रास्ता निकाल रही है इसको तोड़कर, ताकि जो बिल्डर्स हैं उनको फायदा हो सके। प्रशासन का कहना है कि ये रास्ता जो है वो सरकार का है, ये जमीन सरकार की है, ऐसे में इसको खाली कराना उनका हक है और ये उसे खाली करा के रहेंगे। दोनों के विवाद के बीच में कई सारे बवाल हुए। नीचे अगर आप देखेंगे जमीन पे तो कई पत्थर जो है वो अभी भी आपको पड़े हुए नजर आएंगे। आप स्थिति का अंदाजा लगा सकते हैं कि कल क्या माहौल हुआ होगा और किस तरीके से यहाँ पे जो उपद्रव है वो मचा होगा। अभी देखिए यहाँ पे जो दीवार है उसको ढाई गई थी और इसी तरीके से तो तमाम चीजें हैं वो यहाँ पे की गई थी। यही बवाल का कारण बना और उसके बाद आनन फानन में पुलिस की पूरी टीम जो है वो यहाँ पे पहुंची थी। कल देर रात जो radhasoami satsang के जो पदाधिकारी हैं और प्रशासन के लोग हैं उनके बीच में मीटिंग हुई और उसके बाद ये तय हुआ कि 24 घंटे के अंदर जो सत्संग के जो पदाधिकारी हैं उनको अपने जो कागजात हैं जमीन के वो दिखाने होंगे। अगर ऐसा वो नहीं करते हैं, सात दिन का वक्त दिया है और अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो फिर उन्हें खाली करना पड़ेगा, वरना पुलिस जो है वो जबरन इसके ऊपर कार्रवाई करेगी। अब देखना यह होगा कि आगे जो radhasoami satsang है उसका क्या स्टेप होता है और आज जो 24 घंटे का वक्त दिया गया था कागज दिखाने के लिए, क्या वो कागज दिखाते हैं या नहीं दिखाते हैं और क्या कुछ आज जो है वो निकल के सामने आता है। फिलहाल यहाँ स्थिति सामान्य है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, गाड़ियों पे पाबंदी नहीं है, लेकिन कल स्थिति यहाँ पे खराब थी, लेकिन अभी स्थिति जो है वो यहाँ पे नियंत्रण में दिखाई दे रही है। देखिए यही यहाँ पे एक जो दीवार थी उसको भी देखिए यहाँ पे तोड़ दिया गया। आप टेम्पररी रूप से यहाँ पे देखिए ये लकड़ी लगा के और जो कटीले तार हैं वो लगा के इस पूरे इलाके को जो है वो यहाँ पे सेफ किया जा रहा है। लेकिन जिस तरीके से कल यहाँ पे पूरा का पूरा बवाल हुआ, कल प्रशासन की टीम आई थी और उसके बाद आने के बाद यहाँ पे जिस तरीके से जो बुलडोजर है उसकी कार्रवाई हुई थी। आठ गेट बताया जा रहा है कि यहाँ radhasoami satsang के टोटल इस तरीके से आठ गेट हैं जिनके ऊपर कार्रवाई की बात कही जा रही थी। सत्संग के लोग कह रहे हैं कि दोनों तरफ जब हमारे खेत हैं, बीच में रास्ता दिया हुआ है, तो इस दीवार को तोड़कर कौन सा रास्ता बनाया जा रहा था, ये भी आरोप लगा रहे हैं कि यहाँ पे बिल्डर लॉबी जो है वो एक्टिव है और उनकी जो कहीं ना कहीं साठगांठ है वो प्रशासन कोशिश कर रहा है उनको थोड़ा फायदा पहुंचाने के लिए। चालीस लोग अभी तक घायल बताए जा रहे हैं। प्रशासन ने जिस तरीके से कार्रवाई की है radhasoami satsang के, देखना ही होगा कि आगे क्या कुछ निकल के सामने आता है। सात दिन का वक्त इसमें पूरे मामले में दिया गया है।